अस्सलामुअलैकुम। वीडियो देखने से पहले चैनल को लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज हम पहला सबक Hamri Zameen Hamara Nizame Shamsi इसको समझेंगे। जब हम मैदान में खड़े होकर ऊपर देखते हैं तो हमें आसमान नज़र आता है। रात में साफ आसमान पर हमें तारे नज़र आते हैं। ये तारे ज़मीन से काफ़ी फासले पर होते हैं। कुछ तारे बड़े और वाज़ेह नज़र आते हैं और कुछ छोटे और धुंधले नज़र आते हैं। अगर हम इन तारों को गौर से देखें तो इनमें अक्सर तारे झिलमिलाते हैं, यानी चमचम करते हैं, लेकिन कुछ तारे झिलमिलाते नहीं हैं, यानी चमचम नहीं करते। falki ajsam किसे कहते हैं? आसमान में पाए जाने वाले तमाम अजसाम को falki ajsam कहते हैं। याद रखिए, आसमान में पाए जाने वाले तमाम अजसाम को falki ajsam कहते हैं। चांद, सूरज, अतारुद, ज़ोहरा, मिरिक वगैरह ये तमाम falki ajsam हैं, लेकिन हमें सिर्फ चांद और सूरज ही नज़र आते हैं। ये क्यों नज़र आते हैं? क्योंकि चांद और सूरज ज़मीन से करीब होते हैं, लेकिन अतारुद, ज़ोहरा, मिरिक ये ज़मीन से काफ़ी फासले पर होते हैं। इन्हें देखने के लिए हमें दूरबीन का इस्तेमाल करते हैं या कर सकते हैं। अब समझते हैं कि sitare किसे कहते हैं। sitare जो खुद चमकते हैं उन्हें sitare कहते हैं। जो खुद चमकते हैं उन्हें sitare कहते हैं। सितारों की रोशनी कम ज़्यादा होते हमें नज़र आती है। sitare खुद की रोशनी से ही चमकते हैं। जैसे सूरज, याद रखिए सूरज एक सितारा है। दूसरे सितारों की बनिस्बत वो हमसे यानी ज़मीन से बहुत करीब है, इसलिए सूरज बड़ा और रोशन नज़र आता है। सूरज की रोशनी की वजह से हमें दिन में sitare नज़र नहीं आते। याद रखिए दिन में भी sitare होते हैं, लेकिन सूरज की तेज़ रोशनी की वजह से ये sitare हमें नज़र नहीं आते हैं।
हमारा अगला मौजू है sayyare. Sayyare किसे कहते हैं? जो चमकते नहीं उन्हें sayyare कहते हैं। जो चमकते नहीं उन्हें sayyare कहते हैं। सय्यारों में खुद की रोशनी नहीं होती, उन्हें सितारों से रोशनी हासिल होती है। sayyare खुद गर्दिश करते हुए सितारों का एतराफ़ भी गर्दिश करते हैं। जैसे ज़मीन, ज़मीन एक सय्यारा है। ज़मीन की खुद की रोशनी नहीं है, उसे सूरज से रोशनी हासिल होती है और वो सूरज के एतराफ़ गर्दिश करती है। जैसे शक्ल में दिखाई दे रहा है कि सूरज एक सितारा है और इसके गिर्द यानी सूरज के गिर्द अतारुद, ज़ोहरा, ज़मीन, मिर्रीख, मुश्तरी, ज़ोहल, यूरेनस, नेपच्यून, ये तमाम के तमाम sayyare हैं। Nizame Shamsi. हमारी ज़मीन एक सय्यारा है और इस ज़मीन को सूरज से रोशनी हासिल होती है। ज़मीन पर जो भी रोशनी होती है वो सूरज से हासिल होती है और ज़मीन सूरज के अतराफ़ अपने मदार पर गर्दिश करती है। ज़मीन की इस गर्दिश को यानी ज़मीन की अपने मदार पर सूरज के तरफ गर्दिश करने को ज़मीन की मदारी गर्दिश कहते हैं। ज़मीन के अलावा सूरज के अतराफ़ गर्दिश करने वाले और सात sayyare हैं। कितने sayyare हैं? सात, जिनके नाम जैसे आप शक्ल में देख सकते हैं कि जिनके नाम अतारुद है, ज़ोहरा, मिर्रीख, मुश्तरी, ज़ोहल, यूरेनस और नेपच्यून। Nizame Shamsi का हर सय्यारा अपने मखसूस रास्ते से सूरज के अतराफ़ गर्दिश करता है। शक्ल में सूरज नज़र आ रहा है और सूरज के अतराफ़ सफ़ेद रंग के दायरे जो हर sayyare का अपना रास्ता यानी मदार है, इसी रास्ते को sayyare का मदार कहते हैं। सूरज एक सितारा है और सूरज के अतराफ़ गर्दिश करने वाले सय्यारों को मजमूई तौर पर Nizame Shamsi कहते हैं। याद रखिए कि सूरज और सूरज के अतराफ़ गर्दिश करने वाले सय्यारों को मजमूई तौर पर Nizame Shamsi कहते हैं।
Nizame Shamsi में सय्यारों के साथ और भी कई falki ajsam शामिल होते हैं। Nizame Shamsi में इन falki ajsam में sayyare, zeli sayyare, Bone sayyare और Sayyarche शामिल होते हैं। Nizame Shamsi के दीगर falki ajsam, जिसमें सबसे पहले हम समझेंगे zeli sayyare, यानी zeli sayyare किसे कहते हैं। कुछ falki ajsam सय्यारों के अतराफ़ गर्दिश करते हैं, उन्हें zeli sayyare कहते हैं। याद रखिए, कुछ falki ajsam सय्यारों के अतराफ़ गर्दिश करते हैं, उन्हें zeli sayyare कहते हैं। ज़ेली सय्यारों को भी सूरज से ही रोशनी हासिल होती है, वो खुद की रोशनी नहीं रखते, बल्कि उन्हें भी सूरज से रोशनी हासिल होती है। रात में आसमान पर हमें चांद नज़र आता है। वो खुद के महवर पर गर्दिश करते हुए, चांद खुद के महवर पर गर्दिश करते हुए ज़मीन के अतराफ़ भी गर्दिश करता है, इसलिए चांद को ज़मीन का ज़ेली सय्यारा कहते हैं। Nizame Shamsi में कई सय्यारों के ज़ेली sayyare हैं। sayyare अपने अपने ज़ेली सय्यारों के साथ सूरज के अतराफ़ गर्दिश करते हैं। सामने की शक्ल चांद की है। रात के वक्त की ये शक्ल पूनम यानी बदर कामिल के दिन की चांद की शक्ल है, जिस रोज़ चांद बिल्कुल नुमाया मुकम्मल तौर पर नज़र आता है। चांद पर जो रोशनी होती है वो सूरज की रोशनी पड़ती है, यानी सूरज की रोशनी चांद पर पड़ने पर ही चांद हमें चमकता हुआ नज़र आता है। हमारा अगला मौजू बोना सय्यारा। सूरज के गिर्द गर्दिश करने वाले कुछ छोटे falki ajsam होते हैं, इन्हें Bone sayyare कहते हैं। इन सय्यारों में ख़ास तौर पर प्लूटो जैसे falki ajsam शामिल हैं। Bone sayyare आज़ादाना तौर पर सूरज के अतराफ़ गर्दिश करते हैं। याद रखिए कि बोने सय्यारों का अपना मदार होता है। इसके बाद हमारा अगला मौजू है Sayyarche. मिर्रीख और मुश्तरी के दरमियान अनगिनत छोटे छोटे falki ajsam का एक पट्टा होता है।
इस पट्टे में पाए जाने वाले falki ajsam को Sayyarche कहते हैं। जैसे कि आप शक्ल में देखेंगे कि मिर्रिख और मुश्तरी दरमियान हमें छोटे छोटे अजसाम नज़र आ रहे हैं। असल में ये छोटे falki ajsam का पट्टा ही Sayyarche हैं। Sayyarche भी सूरज के अतराफ़ आज़ादाना गर्दिश करते हैं। सूरज की बनिस्बत Nizame Shamsi के दीगर falki ajsam जसामत में बेहद छोटे होते हैं। सूरज सबसे बड़ा होता है और सूरज के अलावा दीगर falki ajsam जसामत में छोटे हैं। इन अजसाम की बनिस्बत चाँद ज़मीन से बहुत करीब है, इसलिए चाँद सूरज से बहुत छोटा होने के बावजूद भी हमें बड़ा नज़र आता है। क्यों नज़र आता है चाँद हमें बड़ा? क्योंकि वो ज़मीन से बहुत ज़्यादा करीब में है, सूरज से भी करीब में चाँद है। बताइए तो भला, Nizame Shamsi की तस्वीर का मुशाहिदा कीजिए और ज़ैल के सवालों के जवाब दीजिए। सवाल नंबर एक, सूरज के सबसे करीब कौन सा सय्यारा है? सवाल नंबर दो, ज़मीन सूरज से कौन से नंबर पर है? सवाल नंबर तीन, ज़मीन और अतारुद के दरमियान का सय्यारा कौन सा है? सवाल नंबर चार, मिर्रिख के मदार के बाहर के सय्यारों के नाम तरतीब से लिखिए। सवाल नंबर पाँच, सूरज से सबसे ज़्यादा फासले पर कौन सा सय्यारा है? कशिश सकल। falki ajsam में एक दूसरे को अपनी जानिब खींचने यानी कशिश करने की कुव्वत होती है। इस कुव्वत को कशिश सकल कहते हैं। जैसे सूरज की सय्यारों पर असर करने वाली कुव्वत कशिश सकल और सय्यारों की सूरज से दूर जाने की जिबलत के मजमूई असर की वजह से sayyare सूरज के गिर्द मखसूस फासले पर मखसूस मदार पर गर्दिश करते रहते हैं। यानी सूरज क्या करता है, सय्यारों पर अपनी कुव्वत कशिश सकल की बिना पर उन्हें अपनी जानिब खींचता है, लेकिन sayyare सूरज से दूर हो जाने की कुव्वत लगाते हैं। इनकी इस जिबलत की मजमूई असर की बिना पर जो sayyare होते हैं वो सूरज से मखसूस फासले पर अपने मखसूस मदार पर ही गर्दिश करते रहते हैं।
यानी वो जो sayyare हैं वो सूरज के करीब नहीं जाते। इस तरीके से zeli sayyare भी सय्यारों के अतराफ़ गर्दिश करते हैं। जिस तरह ज़मीन सूरज के अतराफ़ गर्दिश करती है, इसी तरीके से zeli sayyare भी सय्यारों के अतराफ़ गर्दिश करते हैं। जैसे ज़ीले सय्यारा चाँद, तो चाँद भी ज़मीन इस sayyare के अतराफ़ गर्दिश करता है। अब बताइए कि चीज़ें किस सिमत में गिरती है। नंबर एक, दरख्त के टूटे हुए पत्ते, फूल, फल किस सिमत में गिरेंगे? नंबर दो, पहाड़ों से टूटने वाले पत्थर, यानी जो पत्थर पहाड़ से टूटते हैं तो वो कहाँ गिरेंगे, किस सिमत में आएंगे? नंबर तीन, आसमान से बरसने वाली बारिश। इन तीनों का एक ही जवाब होगा कि ये तीनों चीज़ें ज़मीन पर गिरेगी। कोई चीज़ ताकत से अगर हमने ऊपर फेंके तो आखिरकार वो चीज़ ऊपर जाने के बाद ज़मीन पर ही दोबारा आकर गिरेंगी। आइए नया लफ्ज़ सीखें, khala. अब khala किसे कहते हैं? सय्यारों और सितारों के दरमियान पाई जाने वाली खाली जगह को khala कहते हैं। सय्यारों और सितारों के दरमियान पाई जाने वाली खाली जगह को khala कहते हैं। khala को फ़िज़ाए बसीत भी कहते हैं। याद रखिए, khala को फ़िज़ाए बसीत भी कहते हैं। देखिए, ज़मीन से दूर आसमान में नज़र आने वाले मुख्तलिफ़ falki ajsam के ताल्लुक़ से इंसान को हमेशा तजस्सुस रहा है। इंसान सोचता है कि इस ताल्लुक़ से तहकीक करने के लिए वहाँ तक यानी falki ajsam अजसाम तक जाना चाहिए, लेकिन ज़मीन पर से किसी चीज़ को khala में भेजने के लिए उसे ज़मीन की कशिश सकल की कुव्वत से ज़्यादा कुव्वत के इस्तेमाल करके फेंकना पड़ता है या फेंकना पड़ेगा। इस तरह उसने एक तकनीक इस्तेमाल किया। इस तकनीक को खलाई satellite मिशन कहते हैं। जैसे आपने दिवाली के मौके पर मुख्तलिफ़ पटाखे देखे होंगे, जिसमें एक पटाखा होता है Rocket. Rocket में धमाका खेज़ मादा यानी बारूद ठोस ठोस कर भरा हुआ होता है।
जब इस बारूद यानी इस मादे का तेज़ी से इतराक होता है तो ये इसमें तवानाई पैदा होती है और इस Rocket की तरह की बनावट की वजह से पटाखा मखसूस सिमतों में ढकेला जाता है। इसी तरह खलाई तैयारे को khala में भेजने के लिए ताकतवर Rocket का इस्तेमाल करते हैं। इस Rocket में बहुत ज़्यादा मिकदार में ईंधन जलाया जाता है, जिसकी वजह से हज़ारों टन वज़नी खलाई तैयारा khala में ले जाना आसान होता है। बीसवीं सदी में दुनिया के चंद ममालिक ने खलाई परवाज़ और खलाई तैयारे से मुतालिक तकनीक में तरक्की हासिल की, जिसमें हमारा भारत भी पीछे नहीं। अब तक सैकड़ों खलाई तैयारे khala में भेजे गए। हमारा मुल्क भारत भी खलाई परवाज़, तहकीक और मौसमी सय्यारों के मुतालिक महारत के लिए मशहूर है। कुछ खलाई तैयारे मुस्तकिल तौर पर khala में ही रहते हैं तो कुछ ज़मीन पर वापस आ जाते हैं तो कुछ दूसरे सय्यारों या ज़ीले सय्यारों पर उतारे जाते हैं। कुछ साइंसदां भी खलाई तैयारे में जाते हैं, उन्हें खलाबाज कहते हैं। क्या आप भारतीय खलाबाज के बारे में जानते हैं? Rakesh Sharma. Rakesh Sharma उन्नीस सौ चौरासी में khala में जाने वाले पहले भारतीय खलाबाज है। इसरो और सोवियत इंटरकॉस्मोस की मुश्तरका खलाई मुहिम के लिए खलाई स्टेशन में उन्होंने आठ दिन तक क़याम किया। khala से भारत की तरफ देखने पर उन्होंने भारत के लोगों के लिए एक पैगाम भेजा। पैगाम ये था, सारे जहाँ से अच्छा हिंदोस्तां हमारा। अब हमारा अगला मौजू है मसनूई ज़ीले sayyare. यानी मसनूई ज़ीले सय्यारों का क्या काम होता है? ज़राअत, माहौल का मुशाहिदा, मौसम का अंदाज़ा, नक्शे तैयार करना, ज़मीन पर पानी और मादनी दौलत को दरियाफ़्त करना और ख़बर रसानी के लिए मसनूई ज़ीले सय्यारों का इस्तेमाल किया जाता है। ज़मीन के तरफ एक मदार में इसे कायम किया जाता है। मसनूई ज़ीले सय्यारा कई साल तक ज़मीन के अतराफ़ गर्दिश करते रह सकता है या करते रहता है।
भारतीय खलाई मुहिम। भारतीय खलाई मुहिम में सबसे पहले हम चंद्रयान के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। भारतीय खलाई तहकीकी इदारे इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसे मुख्तसरन इसरो कहते हैं या लिखते हैं, इस इदारे ने चांद पर 22 अक्टूबर सन 2008 को एक तैयारा रवाना किया।
इस मुहिम को चंद्रयान एक के नाम से जाना जाता है। ये तैयारे का ख़ास मकसद चाँद का गहरा मुशाहिदा करना था। इसी के साथ भारत का एक और अहम मंसूबा है, जिसे मंगलयान कहा जाता है। ये मंसूबा मॉम यानी M O M M for Mars, O for orbit, M for mission यानी मॉम के नाम से मशहूर है। मंगल ये हिंदी लफ्ज़ है, जिसके उर्दू में मानी होती है मिर्रिख। मंगलयान को पाँच नवंबर सन 2013 को मंगलयान यानी मिर्रिख sayyare की सिमत में रवाना किया गया। ये तैयारा मिर्रिख के मदार पर 24 सितंबर सन 2014 को पहुंच गया और पहली मर्तबा में यानी पहली कोशिश में इसरो ने ये कामयाबी हासिल की। इसे हमेशा ज़हन में रखें, ज़मीन पर पाई जाने वाली हयाती दुनिया की तरह खलाई मुहक्किकीन यानी साइंसदानों को अब तक किसी भी sayyare पर ज़िंदगी नहीं मिली, यानी भाई किसी भी sayyare पर इंसान ज़मीन की तरह ज़िंदगी नहीं बसर कर सकता है। इसलिए हमारी ज़मीन एक अनमोल सय्यारा है और किसी भी वजह से ज़मीन पर माहौल का नुकसान अगर होता है तो जानदारों के ख़ात्मे का सबब बनेगा। इसलिए हमने हमारी ज़मीन की हिफाज़त करना चाहिए, माहौल को बरकरार रखना चाहिए।